Types of variable. Variable क्या होता है? वेरिएबल का वर्ड वेरी से है, यानी बदलने वाला। तो हर वो चीज़ जो बदल सकती है वो वेरिएबल है। जैसे इंसान के बारे में कुछ चीज़ें बदल सकती हैं, आम, या आप जिन लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं रिसर्च में, जो आपके रिस्पोंडेंट हैं, पार्टिसिपेंट हैं, वो ये भी हो सकते हैं और वो भी हो सकते हैं। इसका मतलब है कि वो कोई कांस्टेंट नहीं है। वेरिएबल का ऑपोजिट होता है कांस्टेंट, जो हमेशा एक सा रहता है। जगह, कोई चीज़, कोई फिनोमिनन, कोई नंबर, कोई स्कोर, कोई कैफियत, कोई इनर स्टेट, कोई आउटर कंडीशन, इंसान का टेम्परेचर, इंसान का वेट, जो चीज़ नहीं बदल सकती वो कांस्टेंट है, जो बदल सकती है वो वेरिएबल है। रिसर्च में हम वेरिएबल्स उन चीज़ों को कहते हैं जिनको हम या तो जिनकी तफ्तीश कर रहे होते हैं, जिनको इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं। मसलन अगर मैं देख रही हूँ क्वालिटी ऑफ लाइफ, तो वो मेरा वेरिएबल है, लेकिन उस वेरिएबल पे कौन सी चीज़ें असर अंदाज होती हैं वो भी वेरिएबल है। ठीक, अगर वो इतना असर होगा तो उसके दूसरा जो है वो आ, जैसा हमने कोरिलेशन में कहा था, वो कम या ज़्यादा हो जाएगा वेरिएबल। तो इसलिए टाइप ऑफ वेरिएबल जो हैं वो इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट और कंट्रोल। इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होता है जिसे हम आईवी भी कहते हैं, जिसका असर हम दूसरे पे स्टडी करते हैं, जिसको हम मैनिपुलेट करते हैं, ऊपर नीचे करते हैं, कम ज़्यादा करते हैं, बढ़ाते घटाते हैं। तो independent variable is the variable whose impact is being studied. Dependent variable DV is the variable on which we are seeing the impact of independent variable. Medicine is independent variable, temperature is dependent variable. Blood pressure is dependent variable, the independent variable may be the type of food you eat. तो अब मैं मेडिकल साइंस से मिसाल दे रही थी। Hours of study is independent variable and the grades you get in the exams dependent variable. तो हम ये देख सकते हैं कि जो नंबर आ रहे हैं इम्तिहानों में, क्या उनका ताल्लुक कितने घंटे पढ़ने से है या ख़ास तरीके से पढ़ने से है, या आपकी ज़हानत और आप पढ़ते किस तरह हैं, इन दोनों के कॉम्बिनेशन जो हैं वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं और उसके नतीजे में जो आपको नंबर आ रहे हैं वो डिपेंडेंट वेरिएबल है। तो ये अब तक आपको समझ आ गया होगा। जैसे हम बात कर रहे थे कि ज़्यादा बारिश और हरी भरी फसलें, ये इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल के तौर पे हमने देखा था एक आम अंडरस्टैंडिंग के तौर पे।
ये साइकोलॉजी में, Cross Cultural Psychology में जब हम इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट वेरिएबल की बात कर रहे होते हैं तो कई दफ़ा हम कल्चर को इंडिपेंडेंट वेरिएबल रखते हैं। दो ग्रुप हैं या तीन ग्रुप हैं और वो तीन मुख्तलिफ तरह के कल्चरल ग्रुप हैं। एक पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रहते हैं, एक अंग्रेज़ जो इंग्लिस्तान में रहते हैं और एक वो पाकिस्तानी जो इंग्लैंड जाके काम करते हैं। ठीक, मिसाल दे रही हूँ, कोई भी मुल्क हो सकता है। तो immigrant, native, original and the host country original native people. अब ये तीन ग्रुप हो गए। अब इसको हम अगर इंडिपेंडेंट वेरिएबल ले लें कि तीनों कल्चर किस तरह असरअंदाज हो रहे हैं कि किस ख्यालात पे या किसी इमोशन पे या कोई और एटीट्यूड पे, तो वो उसको हम कल्चर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल बने। ठीक है, हम उसको मैनिपुलेट नहीं कर सकते, लेकिन लेकिन उसको कंट्रोल कर सकते हैं कि तीन कल्चर हम ले रहे हैं। तो अब इसकी मिसालें देख लें। नींद कितनी लेते हैं आप, उसका आपके टेस्ट के स्कोर्स पे क्या असर होता है। आईवी is सोने में कितना टाइम गुजारा इम्तिहान से पहले, और डिपेंडेंट वेरिएबल is आपका टेस्ट में क्या नंबर आए। What is the effect of fast food on blood pressure? Independent variable क्या है? कंजम्पशन ऑफ फास्ट फूड, और डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है? आपका ब्लड प्रेशर। कंट्रोल वेरिएबल या सीवी जो है वो ये होता है कि एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल जिसका इम्पैक्ट हो सकता हो डिपेंडेंट वेरिएबल पे, उसको हम कंट्रोल करते हैं। मसलन हम अगर कल्चर, फॉर एग्जांपल हम देख रहे हैं कि हमने ख़ास तरीके से पढ़ाया है और उसका असर जो है उनके इम्तिहान के या उनकी याददाश्त पे या इम्तिहान के स्कोर पे क्या है। अच्छा, हम एक चीज़ को कंट्रोल करेंगे कि वो सब एक ही ज़हानत के हों, ठीक है ना। अगर कोई कम ज़हीन है, कोई ज़्यादा ज़हीन है, तो मेरे पढ़ाने का असर नहीं है, वो उनकी अपनी ज़हानत जो है और पढ़ाने का तरीका मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो जो ज़हीन बच्चा है उसको थोड़ा पढ़ाना और कोई टीचर बहुत एक्सप्लेन भी ना करे, वो फिर भी बहुत अच्छा स्कोर ले लेता है, वो बहुत अच्छी तरह याद रख लेता है, उसमें शौक़ है पढ़ने का। जबकि जिस बच्चे की ज़हानत कम हो और उसको आप पढ़ाएं भी इतना अच्छा ना, तो ये ना मिक्स हो गई बात फिर। इसलिए अगर एक चीज़ का असर देखना हो तो दूसरी चीज़ को कंट्रोल करना पड़ता है, उस चीज़ को जिसका असर हो सकता है। इसकी मिसाल ये कि क्या कैफीन से जो कॉफ़ी और चाय में होती है, रिकॉल मेमोरी यानी चीज़ों को याद करना जो है वो इम्प्रूव कर जाता है। अब उसमें जो कंट्रोल करेंगे ना वो हम एज, इसलिए कि कैफीन का असर एजड लोगों पे, बच्चों पे, यानी यंग लोगों के ज़हन पे डिफरेंट तरह से होता है। तो हो सकता है कि जो अबव फोर्टी हैं उनको इस कैफीन से याद रखने में आसानी होती हो, लेकिन जो अबव सिक्सटी हैं उनको उल्टा मुश्किल होती हो या उल्टा हो, तो हम एज जो है ना वो एक ही रखेंगे। तो इसी तरह नॉइज़ है, अगर शोर है एनवायरनमेंट में उसे कंट्रोल करना है और किस तरह का मेमोरी टेस्ट देना है वो सबका एक ही जैसा होना चाहिए। तो जो चीज़ आप यूज़ कर रहे हैं, जो इर्द गिर्द की इन्वायरमेंट है और जो पार्टिसिपेंट की अपनी कैरेक्टरिस्टिक है, तो तीन लेवल पे हम चीज़ों को कंट्रोल कर रहे हैं।